क्या आप जानते हैं राम अपने वनवास में क्या खाते थे? आईए, आज हम आपको बताते हैं। राम और लक्षमर ने वनवास में क्या खाया इसका जिक्र रामायन में आता है। उन्होंने मुख्यता जड़ी बूटिया, फल और पेड की छाल का सेवन किया। वालमी की रामायन में जिक्र है कि वे जंगली फलों को खाते थे। इनमें आम, बेर, अमरूद और बेल के फल मुख्य थे। सीता ने राम और लक्षमर के लिए कई बार जड़ी बूटिया और पेडों की छाल एकत्र की। उन्होंने पानी के स्तरोच से पानी पीकर अपनी प्यास बुझाई। राक्शसों से बचने के लिए जंगल के गुप्त स्थानों में रहते थे। राधभर वन्य जीवों से अपनी रक्षा के प्रयास में रहते। क्या आप ऐसे अध्वितिय और रोचक तथे जानना चाहते हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें और विडियो को लाइक करें